अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हम फिर आपके पास आए हैं एक नया पाठ लेकर, इयत्ता पाँचवीं विषय हिंदी और टॉपिक है आज अपना मोती जैसे दांत। जी हाँ बच्चों, चलिए शुरू करते हैं। अथर्व के जन्मदिन का निमंत्रण पाकर बैगनी परी अपने देश से आई थी। परी ने अथर्व को जियो हजारों साल कहा और उसे परी देश के बैगनी रंग के खूब सारे चॉकलेट दिए। धन्यवाद परी, अथर्व ने कहा। परी मुस्कुराकर बोली, मैं जानती हूँ सारे बच्चों की पसंद चॉकलेट है। हमारे यहाँ तो चॉकलेटों की खेती और शीतपेय के झरने हैं। प्यारे बच्चों, यहाँ पे अथर्व का जन्मदिन है। जन्मदिन यानी बच्चों होता है सालगिरह या पैदाइशी दिन या बर्थडे। तो उसका निमंत्रण, निमंत्रण यानी बच्चों होता है दावत। पाकर बैगनी परी अपने देश से आई थी। परी ने अथर्व को बहुत सारे चॉकलेट्स लाए थे। तो अथर्व ने धन्यवाद किया। परी ने कहा, मुझे पता है कि सारे बच्चों को चॉकलेट्स और शीतपेय बहुत पसंद है और परी देश में तो चॉकलेट की खेती और शीतपेय के झरने हैं। अथर्व ने परी से पूछा, बैगनी परी, क्या आप मुझे अपने साथ परी देश दिखाने ले चलेंगी? अरे क्यों नहीं, ज़रूर ले चलूँगी, परी ने कहा। बैगनी परी अथर्व को लेकर परी देश के लिए उड़ चली। परी देश देखकर अथर्व बहुत खुश हुआ। तो बैगनी परी को ये कहकर कि क्या आप मुझे अपने साथ बैगनी देश सॉरी परिदेश लेकर चलेंगी? तो परी ने कहा, बिल्कुल ले चलूँगी, क्यों नहीं। तो अथर्व बैगनी परी के साथ परिदेश चला गया। उसने देखा कि परिदेश के बच्चे झरने के पास जाकर शीतपेय पीते हैं और खेतों से चॉकलेट तोड़कर खाते हैं। यह देखकर अथर्व खुशी के मारे खिलखिलाकर हंस पड़ा। अब उसने देखा कि यहाँ, अरे परिदेश में तो वाकई में चॉकलेट जो है वो खेतों में है और शीतपेय के झरने भी हैं, तो कूल ड्रिंक है यहाँ पे जिसके झरने हैं। तो अथर्व बहुत खुश हुआ कि यहाँ तो कितनी अच्छी बात है, यहाँ पे चॉकलेट बच्चों को कितने चाहे उतने खेतों में तोड़ के खा सकते हैं। तो ये देखकर वो खिलखिलाकर हंस पड़ा। वह कुछ बच्चों के पास गया और उसने हाथ मिलाकर बोला, दोस्तों मैं अथर्व हूँ, पृथ्वी लोक से बैगनी परी के साथ आया हूँ। स्वागत है मित्र, कहकर वे बच्चे भी हंस पड़े। जैसे अथर्व उन बच्चों के पास गया, हंसकर मुस्कुराकर उनको हाथ मिलाए, जैसे कि आप नए दोस्त बनाते हैं, वैसे ही अथर्व ने भी वहाँ जाकर उनको हंसते हुए सलाम किया, हाथ मिलाया और कहा, मैं अथर्व हूँ और मैं कहाँ से आया हूँ? धरती लोक से आया हूँ, पृथ्वी लोक से आया हूँ, बैगनी परी के साथ आया हूँ। तो अथर्व को मिलकर वो बच्चे भी क्या होने लगे, हंस पड़े खिलखिलाकर।
बच्चों, हम भी अगर दूसरे मुल्क में, सॉरी, दूसरी जगह पर जाते हैं तो हम भी अपने दोस्तों को या ऐसे ही दूसरे बच्चों को दोस्त बनाते हैं एक दूसरे का नाम बता के। बिल्कुल उसी तरह अथर्व भी उनसे दोस्ती कर रहा था। वे अथर्व के दूध से सफ़ेद मोती से चमकीले दांत देखकर हैरान रह गए। वो बच्चे अथर्व के दूध से सफ़ेद मोती से चमकीले दांत देखकर हैरान रह गए। अथर्व उन बच्चों के काले पीले टूटे फूटे दांत देखकर चकित था। अभी बच्चों, जैसे उन बच्चों ने अथर्व हंसा, देखो अथर्व के दांत कितने मोती जैसे चमकीले हैं और परिदेश के बच्चों के दांत जैसे कि यहाँ पिक्चर में बताए हुए टूटे फूटे काले पीले इस तरह के दांत। तो अथर्व के दांत देखकर वो लोग बहुत हैरान हो गए, अरे अथर्व के दांत कितने चमकीले हैं। और अथर्व भी उनके दांत देखकर चकित हैरान रह गया कि अरे परिदेश के बच्चों के दांत इतने खराब कैसे होते हैं। अचानक उसे डॉक्टर चाचा की बात याद आ गई। उन्होंने कहा था, अथर्व बेटा, शीत पेय मत पीना, चॉकलेट च्युइंगम मत खाना, नहीं तो तुम्हारे दांत खराब हो जाएंगे। अचानक उसे डॉक्टर अंकल की यह बात याद आ गई कि अथर्व, अगर अपने दांतों को अच्छा रखना चाहते हो तो कोल्ड ड्रिंक्स या फिर कोई और ड्रिंक्स न पिए और उसके बाद बच्चों चॉकलेट च्युइंगम खाने से बिल्कुल परहेज़ करें। इन चीज़ों की वजह से तुम्हारे दांत जो है वो ख़राब हो सकते हैं, इसलिए इन चीज़ों का सेवन न करें, इन चीज़ों को न खाए पिए। प्यारे बच्चों, हमें भी अपनी आदतों में ये आदत लगानी है कि हमें चॉकलेट, च्युइंगम या फिर कोल्ड ड्रिंक्स है, इन चीज़ों से ज़्यादा से ज़्यादा बचना चाहिए। ये आपके लिए चीज़ें मुनासिब नहीं हैं। अथर्व बुदबुदाया, उसी इसी कारण इस देश के बच्चों के दांत खराब है। अथर्व बुदबुदाया ने आहिस्ता से बोला कि शायद इसी कारण क्या है, इस देश के बच्चों के दांत इतने खराब है। यह तो बुरी बात है। तभी उसे लगा कोई उसे झंझोर कर जगा रहा है। आंखें खोली तो देखा माँ उसे जगा रही थी और कह रही थी, उठो बेटा अथर्व, आज विद्यालय नहीं जाना है क्या? अथर्व माँ के मोती जैसे चमकते दांत देख रहा था। तो जैसे ही अथर्व बुदबुदाया, उसे ऐसा लगा कोई उसे बहुत ज़ोर से झंझोर झंझोर के उठो उठो हिला के उठा रहा है। जैसे उसने आँख खोली तो माँ कह रहे थे उसके अथर्व के कि बेटा अथर्व उठो, क्या आपको विद्यालय, विद्यालय ने बच्चों स्कूल, क्या आपको स्कूल नहीं जाना है, जल्दी उठ जाइए। अथर्व मुस्कुराता हुआ अपने माँ के मोती जैसे दांत क्या कर रहा था, देख रहा था। तो प्यारे बच्चों, चलिए आज से हम भी अहद करते हैं कि हम भी हमारे दांतों की हिफाजत करेंगे। कोल्ड ड्रिंक से, आइसक्रीम से और चॉकलेट, च्युइंगम, इन सारी चीज़ों से अपने दांतों को बचाएंगे। सुबह उठने के बाद, शाम रात को सोने से पहले हम दांत को ज़रूर ब्रश करेंगे और क्लीन करके सोएंगे और उठने के बाद भी क्लीन करेंगे। Thanks for watching my video. मिलते हैं अगली वीडियो में बच्चों, एक नए पार्ट के साथ। और हाँ बच्चों, हमारे चैनल पे आपको निबंध यानी मज़ामीन उर्दू में, ऐसे इंग्लिश में और बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी।